Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूँ आपके साथ में विन्नी और आज मैं एक्सपीरियंस लेकर आई हूँ रीना रॉय जी का, जो बहुत ही प्यारा एक्सपीरियंस है, जो उनका लास्ट ही मैंने अभी एक्सपीरियंस शेयर किया था आप लोगों के समक्ष और उनका दूसरा एक्सपीरियंस लेकर मैं आप लोगों के समक्ष आई हूँ। और ये भी बहुत प्यारा एक्सपीरियंस है कि क्या हुआ, जैसे ये सोती है रात को, बाबा का नाम लेके मैंने आपको बताया था तो इनकी ना आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब चल रही है, कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो ये बहुत परेशान है। ये रोज़ बाबा को पता है, जब भी पूजा करती है ना, बाबा को बोलती है कि बाबा हमें जो आर्थिक हमारी स्थिति है, जो हम फाइनेंशियली परेशान हैं बाबा, तो मुझे पैसे दो ना बाबा, मुझे पैसे चाहिए बाबा। और पैसे मांगना बाबा से कुछ गलत नहीं है, ये कोई गलत चीज़ नहीं है, क्योंकि बाबा भी जानते हैं कि इस दुनिया में बिना पैसों के तो कुछ भी नहीं आता। इनफैक्ट अगर हम पानी भी लेना, पानी भी हमें ख़रीद कर ही पीना पड़ता है। तो पैसा मांगना बाबा से कुछ गलत चीज़ नहीं है। अगर हम अपनी ज़रूरतों के लिए पैसा मांग रहे हैं ना, तो वो गलत बिल्कुल नहीं है, हम मांग सकते हैं बाबा से। अगर हम अपनी साईं माँ से नहीं मांगेंगे तो किससे मांगेंगे? तो ये बाबा से रोज़ पैसों की अर्ज़ी लगाती हैं कि बाबा मुझे पैसे चाहिए, घर का कैसे चलेगा, कैसे और क्या होगा बाबा। तो ऐसे ही ये ना सो रही थी, बाबा का स्मरण पहले इन्होंने किया, उसके बाद ये सो गई। तो इन्होंने स्वप्न में पता है क्या देखा कि बाबा ना इन्हें पैसे दे रहे हैं और इनके हाथ में नोट दिए, दो दो हज़ार के नोट दिए इनके हाथ में बाबा ने और बोला कि जा खुश रह। तो ये बहुत खुश हो गई कि बाबा मुझे पैसों की ज़रूरत है और मुझे आप पैसे दे रहे हो, और ये बहुत बहुत खुश। जाहिर सी बात है, हम जिस चीज़ के लिए परेशान हैं और वही स्वप्न में आकर या कैसे भी आकर बाबा हमें दे दें तो हम कितना खुश हो जाएंगे। तो उसी तरह से ये बहुत खुश हो गई, ये फूले नहीं समाई। और अचानक से इनकी नींद जब खुली, ये उठी सुबह, सुबह के चार या पाँच बज रहे थे, ब्रह्म मुहूर्त का ये सपना था। तो ये अचानक से उठी, फिर इनको लगा कि अरे पता नहीं क्या है। और सुबह क्या होता है, जब इनके हस्बैंड उठते हैं ना, उसके बाद वो अपने आप इनके पास में आए और उन्होंने इनको पैसे दिए, वही दो दो हज़ार के नोट इनके हाथ में रखे। और ये शॉक्ड हो गई कि अरे ये क्या, बाबा ने तो मुझे स्वप्न में पैसे दिए आकर और सुबह साक्षात रूप में मेरे हस्बैंड आकर मुझे पैसे दे रहे हैं। तो ये साईं की लीला है या नहीं है? क्योंकि जो साईं का बच्चा बाबा पर विश्वास रखता है ना, बाबा हंड्रेड परसेंट उसकी मुराद को पूरा करते हैं। बहुत जल्द बाबा सुन लेते हैं। हमें लगता है ना कि बाबा हमारी सुनते नहीं हैं, तो बाबा डेफिनेटली हमारी सुनते हैं। अब जैसे ये रोज़ बाबा से अर्ज़ी लगाती हैं, अगर ये किसी और को बोले तो क्या कोई हमें पैसे दे सकता है लाकर? नहीं दे सकता ना। सब हमें समझाएंगे, बताएंगे, रास्ते बता सकते हैं, लेकिन जो बाबा कर सकते हैं ना, वो कोई नहीं कर सकता। अगर आपकी लाइफ में भी कोई प्रॉब्लम है ना, कुछ भी है, चाहे वो फाइनेंशियली हो या कोई रिश्तों की प्रॉब्लम हो, कोई कुछ भी प्रॉब्लम हो, सीधा बाबा से कहिए, बाबा ही सॉल्व करेंगे, वही सॉल्व करने वाले हैं। क्योंकि अगर हमें ये घमंड है ना कि हम जॉब कर रहे हैं या हम बिज़नेस कर रहे हैं तो हमें पैसे मिल रहे हैं, नहीं, वो पैसे बाबा ही दिलवाते हैं। अगर हम जॉब कर रहे हैं, अगर हमारा बॉस हमसे खुश है, हमारे कलीग्स हमसे खुश हैं, तो वो बाबा की वजह से। अगर हम बिज़नेस में हमें प्रॉफिट हो रहा है, हमारे पास कस्टमर्स आ रहे हैं, तो ये सब क्या है, बाबा की तो बरकत है ना। अगर बाबा नहीं होंगे, बाबा नहीं भेजेंगे हमारे पास, या बाबा ही हमारा प्रमोशन नहीं कराएंगे, तो हम पैसे कमा सकते हैं? नहीं कमा सकते। तो हमारे थाली में जो दो वक्त का खाना आता है ना, वो बाबा की वजह से ही आता है। तो अगर उन्हें स्वप्न में बाबा ने पैसे दिए, तो वो पैसे कैसे उनके हस्बैंड के पास में आए, कहाँ से आए? तो वो सब बाबा की लीला है ना। और उनके हस्बैंड लाकर उनकी वाइफ के हाथ में दे रहे हैं, यानी कि रीना रॉय जी के हाथ में दे रहे हैं। तो बाबा कहते हैं ना कि तुझे प्रॉब्लम है, तुझे परेशानी है, तो जा, मैं तुझे पैसे देता हूँ। तो ये बाबा की ही तो लीला है ना। बाबा किस तरीके से आकर स्वप्न में या साक्षात रूप में कैसे आकर ना हम बच्चों की मदद कर देते हैं ना, ये हमें खुद भी पता नहीं चलता। तो बाबा से कहिए, हमेशा बाबा के आगे रोइए, गिड़गिड़ाइए, कुछ भी करिए, बाबा से कहिए, किसी और के आगे मत कहिए, क्योंकि अगर आप किसी और से बोलेंगे ना तो लोग आपका मजाक बनाएंगे। आपको सिंपैथी नहीं चाहिए किसी से। अगर हाथ फैलाना है ना तो बाबा के आगे फैलाइए, वो हैं, वो देंगे आपको, और वही देने वाले हैं। कोई नहीं देने वाला इस दुनिया में, सिर्फ वही देंगे, वही रास्ता भी बनाएंगे, वो सब कुछ करेंगे। तो चलिए मैं लूँगी समाप्ति, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके भी कोई अनुभव है तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। तब तक के लिए मैं लूँगी समाप्ति। ओम साई राम, जय साई राम।